हेलो दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का कोचिंग जंक्शन में, मैं हूँ शाशांक मिश्रा और हम यहाँ पर हम यूपियासाई के लिए हिंदी देख रहे हैं अब व्याकरण से इतर हमारा एक टॉपिक है, हिंदी वानने भारती भाषाई, इसको आज हम समझने का प्रयास करेंगे, इसको हम देखने का प्रयास करेंगे और एक ही क्लास में इसको हम पूरी तरीके समझ लेंगे, यह काफी महतवपूर्ण भी आपकी परिक्षा के लिए यहाँ से प्रस्न आपके अक्सर पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर जो प्रस्न आपके पूछे जा सकते हैं, जैसे भी प्रस्न जुशे तरफ से भी यहाँ पूछे जा सकते हैं, उन सब को यहाँ पर कवर करने का हम प्रयास करेंगे, और इस एक क्लास में हम इस सारी चीड़ों को देख लेंगे पूरी तरीके से, तो चलिए सुरू करते हैं इसको हम, और उससे पहले मैं आपको बता दूँ, यगर आपनी UPSI के KJ Batch में अडमिशन नहीं लिया है, तो जल्द से अलद आप इसमें अडमिशन लें, यहाँ पर आपको टार्गेटेड बैच मिलेगा, आपको टेसरी प्रोवाइट कराए जाएंगे, आपको PDF नोट्स वगरा प्रोवाइट कराए जाएंगे, आप हमारे ओनलाइन बैच में जोईन कर सकते हैं, उसके लिए प्ले स्टोर पे जाएंगे, वहाँ से आप कोचिंग जोईन कर लें, हमारे ओफ्लाइन बैच में अगर आप जोईन होना चाहते हैं, तो इस नमबर पे आप संपर कर सकते हैं, और किसी भी समस्या के लिए आप इस नमबर पे संपर कर सकते हैं, या फिर WhatsApp भी कर स सकते हैं, इस नमबर पे हमारे साइड भी विजिट कर लें, वहाँ पर भी आपनी समस्या, अपनी queries आप वहाँ से भी अपना पूर्च सकते हैं, तो चलिए सुरू करते हैं आज के अपनी class, जिसमें हमें हिंदी के बारे में जानना है, और अन्य भारतिय भाशाओं के बारे या फिर या किसी अन्य भाशा से बना हुआ रूप है, तो इन साइड रिशीटों को हैं पर हम समझने का प्रयास करेंगे, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हिंदी का, हिंदी भाशा का उद्भाव, मतलब हिंदी कैसे बनी, हिंदी की उद्पत्ति कैसे हुई, यह हम जा चिंतम भाशा है, और हिंदी संस्कृत सही बनी हुई है, लेकिन संस्कृत के यथा रूप से हिंदी नहीं बनी, हिंदी संस्कृत के सरलतम रूप से बनी है, हिंदी संस्कृत के एक सरल रूप से बनी है, वो सरल रूप कौन सी थी, यह हम देख लेंगे, अभी करके करम संस् तो हिंदी का जो उद्भाव है, वह जो है, सबसे पहले संस्कृत जो है, वह क्या रही है, पहली जो संस्कृत थी, वह वैदिक संस्कृत कही जाती है, वैदिक संस्कृत, मतलब वेद की संस्कृत, जो वेद जिस भासा में लिखे गए हैं, वह संस्कृत, संस्कृत का प्राच चिंतम रूप वैदिक संस्कृत कहलाता है वैदिक संस्कृत और लॉकिक संस्कृत दो संस्कृत थे वैदिक संस्कृत जो साहित जिसमें रचे गए जिसमें वेद लिखे गए जिसमें उपनिशद लिखे गए वो वैदिक संस्कृत है और जो आम बोलचाल में परियोग आती थी भाषा, वह लौकिक संस्कृत थी, सुरुवात में तो वैदिक संस्कृत ही बोलचाल में परियोग होती थी, लेकिन आपको पता ही ये कि जो बोलचाल में परियोग थोनेहरी भाषा अपने सरलतम रूप को धारण कर लेती है, उसी प्रकार से संस्कृत भी अपने सरल्तम रूप को धारन कर ली और वैदिक संस्कृत बदल कर लोकिक संस्कृत में परिवर्तित हो गई तो वैदिक संस्कृत जो काल रहा है वा क्या रहा है 1500 BC से 1000 BC तक इसको माना जाता है वैदिक संस्कृत और उसकी बात से या थोड़ी और जब सरल होती है तो यह लौकिक संस्कृत में परिवर्तित हो जाती है आम बोल चाल में परिवर्तित हो जाती है लौकिक संस्कृत जैसा कि आपको पता है कि हिंदी की बारे में अगर हम देख लें तो हिंदी की दो भाषाएं अभी भी आपको प्रशलित हैं, आपर एक जो आप किताब में देखते हैं, किताबों में जो आप पढ़ते हैं, जसमें कहानिया, साहित, आप निबन, जो भी चिज़ें आप किताबों में पढ़ रहे होते हैं, वो साहितिक हिंदी है, और जो आप आम बोल चाल में परियोग करते हैं अपने घर में अपने परिवार में दोस्तों से वह जो है लोकिक हिंदी कही जा सकती है वह सामान हिंदी है जो आप परियोग करते हैं अभी तो हिंदी भी दो तरह की है अभी जैसे वैदिक संस्क्रित और लॉकिक संस्क्रित जो किताबों में, जो पुस्तकों में जो गरंथों में परियोकी गई वह वैदिक संस्क्रित थी और सरल जब हो गई वह भाशा तो वह लौकिक संस्कृत में परिवर्थित हो गई और इसका काल जो हम कह सकते हैं वो एक हजार इसवी से एक हजार बीसी से बिफोर क्राइस्ट से हम पान सो बीसी तक पान सो बीसी तक इसको हम कह सकते हैं अब लौकिक संस्कृत थोड़ी सी और सरल हो गई, लौकिक संस्कृत जब थोड़ी और सरल हुई, तो यह पाली में प्रकृत परिवर्तित हो गई, पाली भाशा, इसको हम प्रथम प्राकृत भी कह सकते हैं, प्रथम प्राकृत, प्रकृत का प्रथम रूप यानि की पाली पाली जो है यह 500 बीसी से आपका जीरो इस्वी तक मानना जाता है यही काल था जब बौधों का उदय हुआ और बौध धर्म के जो भी गरंथ लिखे गए वो पाली भाषा में ही लिखे गए यह भी आपके प्रस्ण बन सकते हैं यहां नहीं आपके इतिया आस में प्रस्ण बनेगा लेकिन यह भी एक प्रस्ण है जो पूछा जा सकता आप से कि पाली भाषा में कौन से गरंथ किस धर्म के गरंथ लिखे गए हैं तो पाली भाषा में बौधों के गरंथ लिखे गए हैं जो भी पिटक लिखे गए हैं त तो यहां प्राकृत में बदल जाती है, प्राकृत में यहां परिवर्तित हो जाती है और प्राकृत को हम यह पर्थम प्राकृत कह सकते हैं पाली को और प्राकृत को हम दुतिये प्राकृत कह सकते हैं, यानि कि प्राकृत का दुतिये रूप, दुतिये प्राकृत, इसका जो काल है वह हम 0 इस्वी से 500 इस्वी तक मान सकते हैं प्राकर तब बन गई और प्राकर जब थोड़ी सी और सरल होती है तो यह अपब्रंश में परिवर्थित हो जाती है अपब्रंश आप देख रहे हैं यहां पर संस्कृत जो है किस-किस रूप में परिवर्थित होकर हिंदी बन रही है अभी तक हिंदी का विकास नहीं हुआ है अभी तक यहां पर संस्कृत जो है लौकिक संस्कृत में परिवर्थित होई फिर पाली में परिवर्थित होई फिर प्राकरत में परिवर्थित होई अब इसके बाद से हिंदी का विकास हुआ, अभी तक हिंदी नहीं बन पाई है हिंदी जो है इतने चरणों के बाद से हिंदी का विकास हुआ है इन जो है 2000 वर्षों का करीब करीब करम लगता है हिंदी के बनने में तो आप यहाँ पर देख रहे हैं 2500 वर्सों में के बाद से हिंदी बनी तो हिंदी जो है सबसे नया रूप है संस्कृत का तो अपब्रंच जो है बनी और अपब्रंच का जो काल है वो 500 इसवी से 500 इसवी से हम कह सकते हैं 1000 इसवी तक का काल एक हजारे स्वी तक हमारी अपब्रंश बासा चलती रही अपब्रंश जब और थोड़ा सरल होता है तो यह जो है हिंदी में परिवर्टित हो जाती है अपब्रंश के बाद हिंदी का विकास हुआ हिंदी आप देखे रहें ना हिंदी इतने सारे चरणों को पार करने के बाद जो है एक हजारे स्वी से अभी तक जो चली आ रही है अभी तक अब आगे इसमें भी परिवर्टन हो रहा है आप देख रहें इसमें अंग्रेजी के शब्द जुड़ते हुए चला रहे है हिंग्लिश में परिवर्टित हो रहे है इसमें उर्दू, फार्सी और अन्य-अन्य भाषाओं के सब्द बनते चले आ रहे है और हिंदी थोड़ी और सरलतम रूप धारन कर रही है तो हिंदी में और भी अपने परिवर्टन आते रहेंगे आने वाले समय में भाषा परिवर्टन श्रील है आपको पता है तो भाषा बदलती रहेगी अपने सरलतम रूप को धारन करेगे जहां वे भी कलिश्टा रहेगे जहां वे भी थोड़ी कठनाई होगी भाषा में वो ज़रूर बदलेगी और हर समय में हर काल में भाषा बदलती आईए और परिवर्टित होती आईए भाषा को हम रोक नहीं सकते है तो यह है छटे नमबर पे क्या बन गई हमारी हिंदी पहले वैदिक संस्कृत फिर लॉकिक संस्कृत बनी फिर यह पाली में परिवर्टित हुई और फिर यह प्रकरत में परिवर्टित हो गई और उसके बाद से अपब्रंच आया अपब्रंच की कई साखाएं थी अपब्रंच की एक साखा से हिंदी का विकास हुआ है वह अभी हम देख लेंगे अपब्रंच की किस साखा से हिंदी का विकास हुआ है अपवरंश के कौन-कौन से रूप रहे हिंदी के विकास में तो यह हिंदी का विकास हो गया एक हजार स्वी में और उसके बाद से आप तो पढ़ते ही हैं एक हजार स्वी के बाद हिंदी साहित का इतिहास हिंदी में साहित लिखे का है उनका क्या इतियास रहा है, वो एक हजार सबी से करीब करीब मना जाता है, रामचन सुकलिण मना है, तो वह चीज़ें, जो अलग बाते हो गई हो, वह साहिट में हम देखेंगे, कब से कब और कौन-कौन से काल रहें हिंदी साहिट के, इतियास के, तो यहां पर हिंदी का विक जाए अभट क्या है तो क्या है वह हिंदी का जो नया रूप आप देख रहे हैं वह अभट नहीं है नहीं अपरभंश का कोई रूप है अभट अभट जो है पुर हिंदी जब सुरुवाती दौर में थी अपने जब सुरुवात में हिंदी चल रही थी जब बन रही थी हिंद हिंदी का निर्मान जब हो रहा था अपने शैसवा आवस्था में जब ऐसा बोले जब हिंदी अपने शैसवा आवस्था में थी तो तब वह अवहट कहला रही थी तो उसको क्या बोलते हैं अवहट कहते हैं इसको हम पुरानी हिंदी कह सकते हैं पुरानी हिंदी गुलेरी जी ने कहिए इसको गुलेरी जी ने इसको क्या बोला है पुरानी हिंदी बोला है और अवहट किस ने बोला है इसको अवहट बोला है अब्दुर्रह्मान ने अब्दुर्रह्मान ने इसको बोला है और कहाँ पे संदेश रासक उनकी जो रशना है, साहित मैं आपसे यहाँ से प्रशने पूरा सकता है, अब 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 दुराहमान की रशना है, संदेश रासक, वहाँ में, वहाँ परिणों ने अवहट शब्द का परयोग किया है, पुरानी हिंदी के लिए, और इसको प्रकृ प्रकृता भाष हिंदी, पुरानी हिंदी को प्रकृता भाष हिंदी किस ने कहा है, शुकल जी ने कहा है, रामचंद शुकल जी ने कहा है, और इसी को जो है देशिल बैना कहा है, किस ने विद्यापती जी ने, यह बहुत महत्पूर्ण नहीं है, देशिल बैना, लिख लि को ठीक है तो पुरानी हिंदी को ये इन अलग-अलग नामों से बहुत सारे विद्वानोंगे ने कहा थो इसमें आपके आपक्ला फीरा देसे सारे मातफूर्ण हो सकते हैं तो हिंदी बं गई अब हिंधी बनी तो आपने अपब्रंश से हिंदी बन गई लेकिन अपब्रंश की किस साखा से हिंदी का विकास हुआ है यह भी समझने वाली बात है तो अपब्रंश के जिस साखा से हिंदी का विकास हुआ है वो हम देख लेते हैं अपब्रंश की पहले तो कितनी सा खाएं रही है या हम समझ लेते हैं तो अपब्रंश आप लिख लिजेगा एक heading अपब्रंश के रूप तो अपब्रंश के पांच रूप माने जाते हैं अपब्रंश के वैसे तो बहुत सारे रूप रहे हैं लेकिन प्रमुख रूप से पांच ही हम कह सकते हैं अभी हम सबी को देख लेंगे लगबग पांच ही को क्यों देखें तो यहाँ पर अपबरंश के जो है यहाँ पर पाँज रूप हो गया पहला जो हो गया आपका मागदी अपबरंश अपबरंश की वह जो है भाषा जो मगत छेतर में बोली जाती थी वह अपवरंश जो मगत छेतर में बोला याता था वो क्या कहलाता था मागदी अपवरंश इन सभी को आप लिखते हुए चलेगा परिक्षा में फिर दोहराने में बहुत आसानी होगी आपको जिस क्रम में मैं यहां लिखता हुआ चल रहा हूँ उस क्रम में आप इसको लिखते हुए चलेगा मगत छेतर में जो भाषा बोले जाती थी वह जो है अपवरंश की जो भाषा जो है मगत छेतर में बोले जाती थी वह जो है मागदी अपवरंश कहलाती थी तो मगत छेतर में यह कह सकते हैं हम बिहारी हिंदी मागदी अपवरंश जिसका विकास हुआ है किस भासा का विकास हुआ है बिहारी हिंदी का बिहारी हिंदी यानि कि अपवरंश का एक रूप है मागदी अपवरंश मागदी अपवरंश कौन सा अपवरंश है जो मगत के छेत्र में बोली जाती थी और यहाँ पर किस हिंदी का विकास हुआ मागदी अपबरंश से मागदी अपबरंश से बिहारी हिंदी का विकास हुआ है बिहार में जो हिंदी बोली आती है उसका विकास किस से हुआ है मागदी अपबरंश से हुआ है अब हम देख लेते हैं, बिहारी हिंदी की कितनी बोलिया हैं, कितने और यहां पर बोलिया हैं, वह बिहारी हिंदी जो है, तीन जो है, बोलियों में बटा हुआ है, बिहार में तीन तरह की भाशाएं है, पहला हो गया मगधी, मगही, मगही हो गया पहला, और दूसरा हो गया म तो बिहारी हिंदी जो है मगही, मैथली और भोजपुरी में बटा हुआ है प्रशन आपके पूछे जा सकते हैं कि मागधी अपबरंस से किस भाषा का विकास हुआ है आपके या तो वहाँ पर इन तीनों बोलियों का विकास किससे हुआ है मागदी अपपरंचसे हुआ है और यह विहाँ अपपरंचसे की तीन साखाएं है इस बात को आपको ध्यान में रखना है अब हम देख लेते हैं अपवरंस की दूसरी जो साखा रही है वा क्या रही है यहां से आपने देख लिया अभी तो हिंदी का विकास मागदी अपवरंस से नहीं हुआ है मागदी अपवरंस से किसका किसका विकास हुआ है मंगही का हुआ है और मैथली का हुआ है और भोजपुरी का हुआ है इन ती पास का और जो छेत्र रहा है वहाँ पर अर्द मागदी जो है अपवरंज का प्रियोग होता था अर्द मागदी अपवरंज से जो बिकास हुआ है वह पूर्वी हिंदी का बिकास हुआ है पूर्वी भारत के छेत्र में जो हिंदी बोली जाए वह जो है पूर्वी हिंदी और पूर्वी हिंदी में कौन-कौन सी भाषा याती है यहां पर? वह हम देख लेते हैं, अवधी अवधी हो गया और दूसरा बगेली और जो तीसरी भासा है वह 36 गड़ी यह बहुत महतुपूर्ण है आपके लिए 36 गड़ी ठीक है? तो यहां पर अर्द मागदी से किसका किसका विकास हुआ है? अर्द मागदी से अवधी का विकास हुआ है, बगेली का विकास हुआ है और शतीस गड़ी का विकास हुआ है मागदी से किसका विकास हुआ है मंगही का, मैथली का और भुचपूरी का यहां से प्रस्ण आपके पूछे जा सकते हैं और संभावना शोव प्रत्षत है यहां से प्रस्ण पूछे जाने की यह काफी महतपूर्ण बिंदु है हर बार यहां से प्रस्न लगबक पूछे ही जा रहे हैं लगबक सभी परिक्षाओं में यहां से प्रस्न पूछे जाते हैं तो आपने मागदी देख लिया अर्द मागदी से आपका पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है और पूर्वी इंदी की कौन-कौन सी बोलिया है अवदी है बगेली है और चतीजगडी है अजो तीसरा अपवरंश का रूप है वह क्या कहलाता है महारास्ट्री अपवरंश महारास्ट्री अपवरंश महारास्ट्री अपवरंश जो है आपको पता ही है मराठी भाषा जो है मराठी भाषा का जो विकास है वह माराश्ट्री अपब्रंश से ही हुआ है अब चौथा जो अपब्रंश का रूप है वह खस अपब्रंश है खस अपब्रंश खस अपब्रंश जो है वह पहाड़ी हिंदी पहाड़ी हिंदी यानि खस अपवरंस से कौन सी भाषा का विकास हुआ पहाड़ी हिंदी का विकास हुआ और पहाड़ी हिंदी में कौन कौन सी भाषा यहाँ पर मंडियाली इसको हम रंग चेंज करके लिख ले तो आसान रहेगा और अच्छा रहेगा समझने में तो किस कलर से लिख लें इसको चलिए ग्रीन से लिख लेते हैं मंडियाली मंडियाली को हिमांचली भी कहते है हिमांचल के छेत्र में पहला हो गया मंडियाली यह पहाड़ी भासा है पहाड़ी हिंदी का एक रूप है मंडियाली, ठीक है न, खस अपवरंस से बना है, अपवरंस के जो रूप रहे हैं अलग-अलग, उन रूप को हम देख रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर मंडियाली हो गई पहली, और दूसरा क्या हो गया हमारा, दूसरा गड़वाली, तो कुमावनी, गड़वाली और मंडियाली, इनका विकास किसे हुआ है, खस अपवरंस से हुआ है, और खस अपवरंस से किस भाषा से हिंदी जो है, पहाड़ी हिंदी से इनका विकास हुआ है, ठीक है न, अब देखें यहाँ पर एक चीज़ और, यहाँ पर गड़वाली और कुमाईवनी मध्यवर्ती पहाडी की भाषाएं हैं यहां पे कुछ भ्रम भी होते हैं वह भी आगे हम समझ लेते हैं मध्यवर्ती पहाडी और बाकी चीजों में मध्यवर्ती पहाडी बहुत महत पूर्ण है ये सारे के सारे पूर्शन आपके लिए और यह जह है पूर्वी पहाड़ी पूर्वी पहाड़ी आपको पता ही है कि हिंदी की जो है पांच उपभाशाएं है और सत्रह बोलिया है उसमें गडवाली और कुमावनी एक है यहाँ पर आपके काफी ब्रहम होते हैं उन चीजों को भी हम क्लियर करते हुए चलेंगे कैसे यहाँ पर ब्रहम आपके बनते हैं तो यहाँ पर आपने देख लिया खस अपभरंश से पहाड़ी हिंदी का विकास हुआ और पहाड़ी हिंदी की तीन बोलिया है मंडियाली, मंडियाली, गढ़वाल नहीं गढ़वाली और तीसरा क्या है कुमाविनी कुमाविनी और गढ़वाली मद्यवर्ती पहाडी की भाषा है और यह पूर्वी पहाडी की भाषा है यह हमने देख लिया अब हम जो पांचवा हमारा अपब्रण्श की भाषा हो जाएगी जो पांचवी है वह क्या हो सकती है शौरसैनी सूरसेन जन्पत के आसपास जो भाषा बोली जाती थी अपवरंश की वह क्या कहलाती है सौरसैनी अपवरंश सूरसेन जन्पत के आसपास यह भाषा बोली जाती थी अपवरंश की ठीक है न अब जो है यह दो तरह के भाशाओं में बदल जाती है दो तरह की भाशाओं यहां से बनके बनके आती है पहली है पश्चमी हिंदी पश्चमी एक मिनट हिंदी और दूसरा है राजस्थानी तो यहां से सौर सैनी एक भाशाओं का विकास होता है पश्चमी हिंदी का विकास होता है और दूसरा राजस्थानी हिंदी का विकास होता है तो अब इन दोनों हिंदियों में कौन-कौन सी भाशाओं, कौन-कौन सी बोलिया है इनको हम देख लेते हैं, इनसे किनकिन का विकास हुआ है, इनको भी हम देख लेते हैं तो सौर सैनिय पवरंच के पश्यमी हिंदी सागा से जो है, वह किस भाषा का विकास होता है यहाँ पर हम समझ लेते हैं तो पश्चमी हिंदी से एक तो खड़ी बोली का विकास होता है हिंदी की खड़ी बोली कन्नोजी ब्रज और हरियान्वी इसको हम नीचे लिखें थोड़ा क्योंकि भी राजस्तानी भी हमको लिखना है हरियान्वी और ये चार भाषा है हो गई यहां से एक और भाषा हमारी बुंदेली तो इन सारी भाषाओं का विकास जो है पश्चमी हिंदी से होता है अब आपने देख लिया कि यहां पर खड़ी बोली जो है वह किसे बन रही है सौर सैनिय पप्रणस वसे बन रही है तो परिक्षा में परस्ट में अगर बोला जाए पूछा जाए आपसे कि हिंदी का विकास किसे हुआ है खड़ी बोली को हम प्रय हिंदी बोलते है ठीक है ना तो हिंदी की जो वर्तमान जो हिंदी का रूप है वह खड़ी बोली ही है जो काफी प्रस्लित है जो मानक भाषा है वह खड़ी बोली ही है तो हिंदी की जो मानक भाषा है मतलब जो मानक हिंदी है या फिर खड़ी बोली है उसका विकास सौर सैनी अपवरंस से ही हुआ है इस बात को ध्यान में रखके चलना है प्रस्न यहां से पूछे गए हैं कि सौर सैनी अपवरंस से किस भासा का विकास हुआ है तो यहां पर आपके हिंदी अगर विकल्प में हो तो हिंदी, कनोजी, ब्रज, हर्यानमी या बुंदेली आपके जो विकल्प में जो भी हो यहां से वो सारे के सारे प्रस्न आपके यहां से हो जाएंगे तो हिंदी का विकास अपवरंस की सौर सैनी साका से हुआ है कि जो हमने देखा था ना कि हिंदी का जो उद्वव है वा किसे हुआ था पहले वैदिक संस्कृत बनी फिर लोकिक बनी फिर पाली प्रकर्थ फिर अपब्रंच और अपब्रंच की सौर सैनी साखा से अपब्रंस की सौर सैनी साखा से हिंदी का विकास हुआ है अपब्रंस के बाद तो हिंदी बनी ये बात सही है लेकिन अपब्रंस की किस साखा से हिंदी बनी अपब्रंस की सौर सैनी साखा से हिंदी बनी इस बात का आपको ध्यान में रखना है विकल्प में अगर मानलिया एक प्रस्ण आप से पूछा जाए और वहाँ पर यह कहा जाए कि हिंदी भाषा का विकास निम लिखित में से किस भाषा से हुआ है तो आप वहाँ पर चार विकल्प हैं मानलिया पहला विकल्प दे दिया वैदिक संस्कृत दूसरा विकल्प आपको मिल गया लौकिक संस्कृत तीसरा विकल्प अपबरंश और चौथा विकल्प आपको मिल गया सौर सैनी अपबरंश तो यहाँ पर जो आपका उत्तर हो जाएगा क्योंकि आपवरंच की सौर सैनी साका से ही यहाँ पर हिंदी का विकास हुआ है और अगर सौर सैनी आपवरंच विकल्प में नहीं है माल लिया आपके चार विकल्प दे दिए गए वैदिक संस्कृत दूसरा हो गया पाली तीसरा प्रकिर्ट और चौथा यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है आप पवरंच से हुआ है और वहाँ पर साखा भी दे दे तो सौर सैनी आपवरंच से हिंदी का विकास हुआ है इसमें कोई कंफीजन नहीं होगा आपको बात समझ में आ गई होगी तो यह बात हमने समझ ली अब हम देख लेत है पश्यमी हिंदी का विकास हुआ और राजस्तानी हिंदी का विकास हुआ पश्यमी हिंदी में कौन-कौन सी चीज़े हमने देख ली खड़ी बोली कर्नोची ब्रज हर्यानवी और बंदेली अब हम देख लेते हैं राजस्तानी हिंदी में कौन-कौन से और भाशाओं का सबसे पहले तो जैपुरी हो गई ? रास्तान में जो है जैपुरी भाशा ? जैपुर में जो बोल याती है जैपुर के आसْ-पास के kmश्यत्रों में जो बोलeszी है मिवाद की बांप है कि दो जैप एक रड़ मैं इसको साफ साफ लिख देता हूं थोड़ा जैपुरी मिवाती माडवारी मारवारी और क्या हो गई यहाँ पर आपकी मालवी मालवा के आसपास जो आपकी बोली जाती है तो इन चार भाशाओं का विकाज जो है सौर्सायनी प्रप्रंस की रास्तानी हिंदी साका से हुआ है इस बात का आपको ध्यान में रखना है तो यहाँ से प्रप्रंस आपकी पूछे जाते है और अकसर पूछे आते है काफी महतवपूर्ण है अब हमने देख लेज यहाँ पर सौर्सायनी यह प्रंस चलिए अब हम देख लेते हैं यह 5 तो हमने देख लिया, अब बभरंश की ये 5 साकाई, 5 रूप हो गया है हमारे, लेकिन और भी बहुत साइ रूप रहे हैं बभरंश के, उनको भी समझ लेते हैं, वहाँ से भी प्रस्न पूछे जा सकते हैं आपकी परिक्षा में, तो एक दो और रूप हम देख लेते हैं, छटा रूप लिख लिए यहाँ पर, वैसे तो मुक्यता 5 यही हैं जो मैंने आपको बताया भी, लेकिन छटा एक और लिख लिए पैसाची अपबरंश, पैसाची अपबरंश, पैसाची अपबरंश से पंजाबी का विकास हुआ है, पंजाबी भाषा का विकास जो है, पैसाची अपबरंश से हुआ है, और लेहनदा भाषा, लेहनदा भाषा भी पंजाब के आसपास के छेत्रों में बोली जाती है, लेहनदा भाषा और पंजाबी भाषा, इन दोनों का विकास किसे हुआ है, अपबरंश की पैसाची साख पैसाची रूप से इसका विकास हुआ है कि यहां पर अप्राचड आप अपब रंच कि संभावनाओं को हम नगी छोडेंगे यहां से भी हम देख लेंगे यहां से प्रस्न बन सकते हैं तो अगर आ गए प्रस्न तो आप क्या करें अब हम हिंदी की उत्पत्ती देख लेंगे अच्छा उसे पहले हम कुछ और देख लेते हैं चलिए हिंदी की उत्पत्ती ही हम पहले देख लेते हैं हिंदी शब्द की उत्पत्ती ही हम देख लेते हैं सबसे पहले तो हिंदी शब्द कैसे बना, हिंदी शब्द की उत्पत्ती कैसे हुई हिंदी भाषा की उत्पत्ती तो आपने देखी ली अब हिंदी शब्द की उत्पत्ति हम देख लेते हैं उत्पत्ति हिंदी शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई है तो आपको तो पता ही है कि हिंदी का विकाश जो है हिंदी सब्द जो है वह सिंदु सब्द से बना हुआ है इसको हम क्रम में समझ लेते हैं कि कैसे बना है तो हुआ क्या सिंदु नदी के आज़ पास के छेतर को सिंदु नदी को हम सिंदु बोलते हैं तो पहले इसको जा लेते हैं चलिए यहां से हम लिखते हैं इसको एक मिनट सिंदु संस्कृत का एक शब्द है सिंदू संस्कृत का एक शब्द है जिसका मतलब सिंदू मतलब क्या है? सिंदू नदी सही इसका तातपर है सिंदू नदी अब हुआ क्या? यह लॉकिक संस्कृत में आके थोड़ा सा सरल हो गया और यह सिंदु जो है सिंद बन गया सिंद जो है सब्द यहां से बन गया सिंदु से ठीक है न अब थोड़ा सा और सरल होकर यह सिंद बन गया वैदिक संस्कृत में सिंदु था और यह थोड़ा सरल होकर सिंद बन गया अब हुआ क्या, यहाँ पर जब एरानी लोग आए एरानी 오늘 हुआ, probably अग्वन हुआ तो इन्होंने इस सिंद को हिंद कह दिया और सिंद को हिंदू कह दिया ठीक है न, तो इसको हिंदू कह दिया किसने एरानी कह दिया इरानी भाशा में क्योंकि वहाँ पे सा सब्द का लोप रहता है वहाँ पे शा वर्ण जो है नहीं बोलायाता उनकी वर्ण माला में शा नहीं है इस वज़े से सा को वह हा बोलते हैं ठीक है ना? तो सिंदु के आसपास के लोगों को उन्होंने हिंदुस्तानी इस वज़े से कहा तो यहाँ पर हिंदु सब्द का प्रयोग किया उन्होंने सिंदु नदी के लिए इसको हम लिख लेते हैं भी अच्छा एक चीज़ और यहाँ पर जानना है कि इरानी जो भाशा थी वो कौन सी भाशा थी? फारसी थी मतलब जो हिंदी शब्द है वो कहां से उत्पन हुआ फारसी भाशा से हिंदी शब्द जो है फारसी भाशा का सब्द है अब यहां हिंदु बन गया सिंदु जो है हिंदु बन गया और हिंदु जो है क्या बन गया हिंद बन गया हिंद बन गया, इस क्रम को आप समझते हुए चलेगा, सिंदु संस्कृत में था, अब यह लौकिक संस्कृत में था, सिंदु जो है, सिंदु संस्कृत में, फिर यह लौकिक संस्कृत में, लौकिक संस्कृत, ठीक है, उसके बाद से, यह एरानियों के संपर्क में जब यह श इक प्रत्य लगाया, इक प्रत्य, चुकि हिंदी में तो इक प्रत्य होता है, हिंदी में हम देखते हैं न, इक प्रत्य, लेकिन इरानी भाषा में इक प्रत्य नहीं होता है, इक प्रत्य होता है, तो हिंद से जो है इक प्रत्य जैस में जुड़ा, तो यह जो है हिंदीक बन हिंदीक ठीक है आप यहां ब्रहमित मत होगेगा कि यहां पर एक प्रत्य हिंदी का है एक प्रत्य इरानी भासा का है और एक प्रत्य हिंदी का है हिंदी में हिंद में जो है एक प्रत्य जोड़ने से हिंदीक हो गया ठीक है नगर एक प्रत्य जोड़ता तो हिंदिक हो जाता ठीक है नगर इसको और थोड़ा साफ लिख देते हैं यह जो है हिंदीक हो गया दापर बड़ी की मात्रा हिंदीक अब हिंदीक जब बन गया यह तो कालांतर में हिंदीक से क्या हुआ का का जो है लोप हो गया और यह किसमें बदल गया हिंदी में बदल गया हिंदी में बदल गया ठीक है अब यह जो है इरानी भाषा का ही सब्द है और यहीं से हिंदीक से ही युनानी भाषा में इंडिका बन गया ठीक है न? इंडिका कहां पर किस भाषा में? युनानी भाषा में और अंग्रेजी में क्या बन गया? इंडिया बन गया ठीक है? तो इसको मैं उपर मिटा देता हूँ उपर लिख देता हूँ इन सारी चीरों को तो हुआ क्या हिंदीक से ही एक इनट हिंदीक से युनानी भासा में इंडिका बना और अंग्रेजी में इंडिया में गस्थनीज ने इंडिका लिखा भी है इंडिया अपना ग्रंथ लिखा है इंडिया के बारे में लिखा है भारत के बारे में लिखा है युनानी विक्ति था वो तो यह सारी चीज़ें आपको पता चल गई अब हिंदीक से जब का का लोप हो गया इसका को हटा दिया गया तो वह हिंदी बन गया अब हिंदी का जो विकास है इसी से हुआ है इस बात का आपको ध्यान में रखना है आपने इसका करम देख लिया कैसे हुआ सबसे पहले वैदिक संस्कृत में सिंधू सब्द था और सिंधू से सिंध बना लोकिक संस्कृत में और उसके बाद से जब फारसी भासा में यहाँ शब्द गया तो वह क्या बन गया हिंदु बन गया और हिंदु से हिंदीक बन गया हिंदीक से फिर हिंदी बना ठीक है न यहां से भी प्रस्ण आपके पूछे जाते हैं परिक्षा में, तो हिडिक डाल लें कि हिंदी भाषा वा उप बोलियां, हिंदी की उप भाषा ऐसे लिखे, हिंदी की उप भाषाएं वा बोलियां, यह जो है, आपका प्रस्ण यहां से, तो अगर हम हिंदी के उप भाषाएं और हिंदी की बोलियों की बात करें, तो हिंदी की पाँच उप भाषाएं हैं, पाँच उप भाषाएं, और सत्रह बोलियां हैं, कई कई पर यहां ब्रह्म हो जाता है कि अठारा बोलियां हैं, लेकिन यहां पर सत्रह बोलियां ही मुखे हैं, डॉक्टर नगेंद्र और बाकी पुस्तकों में ही सत्रह बोलियों के बारे में बताया है, तो वही सर्वमान ने हैं, काशी नागरी पचाडी सभा की पुस्तकों में भी सत्रह बोलियों के बारे में ही बताया है, पाँच उप भाषाएं और सत्रह बोलियां ही हैं, आपको ब्रहम कहां हो जाता है कि 18 बोलिया है और कहां पर ब्रहम हो जाता है कि 17 बोलिया है तो वह भी हम clear कर लेंगे, अगर आप परिक्षा में पूछा जाता है और यहां दोनों 17 और 18 दोनों विकल्प आ जाते हैं, तो यहां पर आपको 17 पर ही टिक करना है, वैसे अगर आगया परि अलग-अलग बोलिया हैं उनको हम देखते चलते हैं एक-एक करके हम सभी को देखेंगे पहली जो भाषा है हिंदी की उसको हम देख लेते हैं यहाँ पर हिंदी की जो पहली भाषा है वह है पश्चमी हिंदी पश्चमी हिंदी और पश्चमी हिंदी में जो अलग-अलग भाषाएं हैं वो बोलिया हैं उनको हम समझ लेते हैं पांच बोलिया हैं आपट पहली हो गई खड़ी बोली खड़ी बोली प्राय है हिंदी के लिए प्रियोग की जाती है हिंदी को ही हम खड़ी बोली कहते हैं जो हिंदी का मानक रूप है वह खड़ी बोली के नाम से जाना जाता है ठीक है तो पहली हो गई खड़ी बोली और जो दूसरा है पश्चमी हिंदी में पांच बोलिया है पहला पश्मी हिंदी उभाशा है और उसमें पाँच बोलियां है पहली खड़ी बोली है और दूसरी है ब्रज अच्छा एक बात मैं और आपको बतातूँ कि खड़ी बोली को हम कौरवी भी कहते हैं कौरवी भी इसको हम बोलते हैं ठीक है ना दूसरी हो गई हमारी ब्रज और तीसरी हमारी कन्नौ जी फिर बुंदेली और चौथी जो हमारी पाच्वी जो हमारी है वह क्या हो जाएगी हरियानवी इसको हम बांगरू भी कहते है परिक्षा में प्रस्ण पूछा गया है कि बांगरू किस भासा को कहते है तो आप यहां पर बता सकते हैं यहां से प्रस्ण पूछा गया है वैसे आपके कि कौरवी किस भाषा को किस बोली को हम कौरवी बोलते हैं तो खड़ी बोली को हम कौरवी बोलते हैं इस बात को आपको ध्यान रखना है ठीक है तो पश्यमी हिंदी जो है उसकी पाच बोलिया है पहली हो गई खड़ी बोली द पूर्वी हिंदी यह एक उपभाषा है हिंदी की और पूर्वी हिंदी में तीन बोलिया है इसकी ठीक है जो पहली बोली है पूर्वी हिंदी की वह क्या है अवधी यहां से भी प्रस्ण पूछा गया है कि पूर्वी हिंदी की ऐसे चार विकल्प दे दिये गए पूर्वी हिंदी की कौन सी बोली है वहाँ पे अवदी दे दिया गया और तीन और अन्य दे दिये गया और जो दूसरी है वह बगेली हो गई तो दूसरी आपकी क्या होगी बगेली हो गई और जो तीसरी है वह आपकी क्या हो जाएगी छतीस गड़ी छतीस गड़ी ठीक है तो यह आपकी पूर्वी हिंदी की जो है उप भाषाएं उप बोलिया हो गई पूर्वी हिंदी उभाषा की तीन उभ बोलिया हो गई तीन बोलिया हो गई कौन-कौन सी अवधी, बगेली और चत्तिसकडी अब जो तीसरी आपकी उभाषा है, वह क्या है? राजस्थानी हिंदी राजस्थानी हिंदी यह भी काफी महत्वपूर्ण है यहां से भी परसने पूछे जाते हैं आपके तो राजस्थानी हिंदी में पहला जो है आपका, पहली जो बोली है वह पश्चमी राजस्थानी की है पश्चमी राजस्थानी में कौन सी मारवारी? मारवारी इसको हम पश्चमी राजस्थानी भी कहते हैं जो दूसरी है वह पूर्वी राजस्थानी मतलब जैपुरी और जो तीसरी है वह क्या हो जाएगी मेवाती मेवात के छेतर में इसको हम उत्तरी राजस्तानी कहते हैं ठीक है पश्मी राजस्तानी पूर्वी राजस्तानी उत्तरी राजस्तानी और चौथा क्या है दक्षणी राजस्तानी वह कौन सी हो जागी मालवी भाषा ठीक है तो यह हमारी राजस्तानी हिंदी की जो है उब बोलियां हो गई चार उब बोलियां राज्थानी हिंदी की हैं, पहला आपने क्या देखा, पांच उब बोलियां पश्मी हिंदी की हो गई, पांच ये हो गई, पहली और फिर तीन ये आपकी कौन सी हो गई, पूर्वी हिंदी की हो गई, फिर चार आपकी कौन सी हो गई, राज्थानी हिंदी की हो नमबर पे जो हमारी बहाचा है वह बहाचा है पहाड़ी हिंदी हिंदी अ पहाड़ी हिंदी के जो बोलीया है उनको हम देख लेते हैं पहाड़ी हिंदी में एक तो हो गई आपकी मध्यवर्ती पहाड़ी पहली ठीक है ब्रह्म आपका यहीं होता है 17 बोलियां है या 18 बोलियां है आपका ब्रह्म यहीं पर होता है तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है यहाँ पर भ्रह्म अभी आपका यहाँ पर क्लियर हो जाएगा कि कितने कितनी बोलियां है इग्जैक्ट कितनी बोलियां है यहाँ पर हम समझ लेंगे पहली हो गई मध्यवर्ती पहाड़ी और दूसरी हो गई आपकी और दूसरी है गडवाली ब्रह्म कहा होता है कि आप यहां पे मध्यवर्ती पहाड़ी को हटा देते हैं और वहां पे एक नंबर कुमायोनी लिख देते हैं दूसरे नंबर पर गडवाली और तीसरे नंबर पर पश्रमी पहाड़ी इस तरह से अगर आप गिनते हैं तो यह 18 ह जाती हैं वैसे मद्यवर्ती पहाड़ी और दूसरी पश्मी पहाड़ी ही है पहाड़ी हिंदी की बोलिया ठीक है इस बात को आपको ध्यान में रखना है ठीक है ना कुमायवनी और गढ़वाली मद्यवर्ती पहाड़ी की जो है शाखाएं ठीक है इस बात को आपको ध्यान मे ओलियां हो जाती है 18 नहीं 18 तब हो जाएगी जब मधिवर्ती पहाड़ी को आप गायब कर दें और कुमायवनी और गढ़वाली को आप अहां पर सामिल कर ले अलग से ठीक ना अलग अलग दो ठीक ना तब वह 18 हो जाएँगी वरना यह 17 ही होती है ठीक ना चौत्हा आपने द हिंदी अब बिहारी हिंदी में जो है तीन हमारी बोलिया हैं पहली हो गई कौन सी मैथली पहली मैथली हो गई दूसरी हो गई आपकी बोजपुरी और तीसरी मगही तीसरी आपकी हो गई मगही तो यह पांच जो है आपकी उपभाशाएं हैं और इन पांच उपभाशाओं में सत्रह बोलियां यह आपने सत्रहों को देख लिया यहाँ पर पहली उपभाशा आपकी कौन सी थी पश्रमी हिंदी उसमें आपने खड़ी बोली देखा ब्रज देखा कनोजी बंदेली और हर्यानवी यह आपने समझ लिया और जो दूसरी थी वह पूर्वी हिंदी है जिसमें अवधी बगहिली और छेतिजगड़ी आपने तीन यह दे देख लिया और जो चौती है वह आपने क्या देखा पहाड़ी हिंदी देखा पहाड़ी हिंदी में मद्यवर्ती पहाड़ी और पश्रमी पहाड़ी मद्यवर्ती पहाड़ी में कुवावनी और गडवाली है दो है उसकी साखाएं और फिर पांचमा जो उपभाशा है आप कुछ और तत्थे जो हैं, वो हिंदी के बारे में हम को जान लेनी चाहिए, उसको भी हम एक एक करके समझ लेते हैं, यहाँ पर आप फेडिंग डाल लें, कुछ महतुपूर्ण तत्थे, यहाँ पर सभी चीज़ों को एक साथ करके हम देख लेते हैं, जो महतुपूर्ण तत्थे और बच जाते हैं, हिंदी को लेकर, उन सब को यहाँ पर हम समझ लेते हैं, ठीक है ना? सबसे पहला है कि जो हिंदी है, हिंदी को सम्विधान की आठवी अनुसूची में शामिल किया गया है, ठीक है, हिंदी को सम्विधान की आठवी अनुसूची में सामिल किया गया, हिंदी को लेकर कुछ महतुपूर्ण तत्य हैं, उनको हम देख लेते हैं, फिर पड़ी-बोली को को लेकर जो और थोड़े महतुपूर्ण तत्य हैं, उनको भी है कि करके यहाँ पर हम समझ ठीक है आठवी अनुसूची में हिंदी को शामिल किया गया भासा से संबन नहीं थे जिसमें 22 भासाओं को रुखा गया है इसमें से हिंदी एक है ठीक है आठवी अनुसूची में ठीक है न अब यहां पर इसका एक और समयधानिक पक्स देख लेते हम हिंदी को लेकर दूसरा क्या है कि हिंदी भारत की राज भाषा है राज भाषा और राष्ट भाषा में अंतर होता है राज भाषा उस भाषा कहते हैं जो राज की एक कारे काज के लिए प्रियोग होती है ठीक है ना जो राज एक दूसरे से वारता लाब करने के लिए या फिर अपने अंतर सम्मंद स्ताबित करने के लिए बासा का प्रयोग करते हैं, उनको हम राज भासा कहते हैं, और राश्ट भासा उस भासा कहते हैं, जो राश्ट के बहुत अधिक संख्या में जो लोग बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, राश्ट भासा बोलते हैं, तो भारत की राजभाशा की बात करें तो वो हिंदी है और यह जो है अनुछेद 343 एक में इसका उल्लेक किया गया है अब यह जो बात कही गई थी अनुछेद 343 एक में यह 14 सितंबर 1949 में कही गई थी 14 सितंबर 1949 में बहुत सारी चीजों को सम्विदान के लागू कर दिया गया था और कुछ मातोपूर्ण चीजों को रोक लिया गया था जोसको 26 जनवरी 1950 में लागू किया गया तो 14 सितंबर 1950 में हिंदी को राजभासा के रूप में लागू कर दिया गया था तो इसी वज़ा से 14 सितंबर को हम क्या करते हैं हिंदी दिवस भी मनाते हैं महत्वपूर्ण हैं आपकी परिक्षा में पूछे गया हैं यहां से प्रस्न तो अनुशे 343 जो है उसमें हिंदी को राजभासा कहा गया है और 14 सितंबर 1969 में इसको राजभासा का दर्जा दिया गया था 1949 में 14 सितंबर के दिन इस वज़ा से 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस के रूप में भी मनाते हैं ठीक है या हो गई कुछ सम्विधानिक बातें जो सम्विधान में हिंदी को लेकर कही गई है ठीक है ना अब हम और समझ लेते हैं कुछ हिंदी को लेकर और बातें अपनी जो है अब जो तीसरा तत्य है वो हम समझ लेते हैं हिंदी को लेकर खड़ी बोली जो है इसका सर्व परतम प्रियोग जो है लल्लू लाल ने किया है खड़ी बोली शब्द का सर्व परतम प्रियोग जो है वह लल्लू लाल जी ने किया है इस बात को ध्यान में रखना है परिक्षा में पूछे जाते हैं और कौरवी शब्द का परियोग, कौरवी शब्द का परियोग जो है, खड़ी बोली के लिए, हिंदी के लिए, वह सुकल जी ने किया है, सुकल जी ने किया है, रामचंद सुकल जी ने, और धिरेंद्र वर्मा ने, धिरेंद्र वर्मा, धिरेंद्र वर्मा नहीं याद रखन क्योंकि यहां से प्रश्न पूछ आ सकता है मातवपूर्ण है सुखल जी आपके ठीक है न और टकसाली हिंदी यह A point लिख दीजे यह B हो गया और C क्या सकते हैं टकसाली टकसाली हिंदी नहीं पूछा गया है लेकिन पूछा जा सकता है टकसाली हिंदी किस ने नाम दिया था गिल क्राइस्ट ने इसको नाम दिया था अंग्रेज विद्वान था गिल्क्राइस्ट ठीक है तो गिल्क्राइस्ट ने क्या कहा था तकसाली हिंदी कहा था हिंदी को खड़ी बोली को ठीक है गिल्क्राइस्ट फॉर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता से संबंदी थे उसके प्राध्यापक थे ठीक है इस बात को अत्रिक थोड़ी जानकारी है इसको ध्यान में रखिएगा अब चौथा जो खड़ी बोली को लेकर हमारा जो तत्थ है वह क्या है खड़ी बोली का प्रथम महाकावे एक बार जब साहित पढ़ेंगे तो उसमें भी इन चीडों को हम देख लेंगे लेकिन यहाँ पर जब चुकी खड़ी बोली और हिंदी हम पढ़ रहें तो यहाँ पर इन सारी चीडों को हम देखते हुँ चलते हैं खड़ी बोली का प्रथम महाकावे हम किसको बोलते हैं प्रिय प्रवास को कहते हैं ठीक न? प्रिय प्रवास ठीक न? प्रिय प्रवास हरियोद ने ऐउद्या सिंग हरियोद ने इसको लिखा है ऐउद्या सिंग उपाध्याय हरियोद इसको हम सौट में हरियोंध ही लिखेंगे 1914 इसका प्रकासन हुआ था 1914 में प्रिये प्रवास का हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकावे इसको कहा जाता है ठीक न अब कुछ और चीज़े हैं जो हम जान लेते हैं कि हिंदी का प्रथम कवी किसको कहते हैं खड़ी बोली का खड़ी बोली की बात कर रहा हूँ मैं यहापे खड़ी बोली का प्रथम कवी अमीर खुसरो कहते है अमीर खुसरो एक मिनट अमीर खुसरो को कहा जाता है ठीक है ना अमीर खुसरो का असली जो नाम था वो क्या था अमीर खुसरो का असली नाम अब्दुलरह्मान था ठीक है ना अब्दुलरह्मान इनका असली नाम था अमीर जो नाम था वो खिल जी ने इनको दिया था और खुसरो जो है, खुसरो सुखन, इनके गुरु ने इनका नाम करण किया था, इनके गुरु ने इनको क्या कहा था, खुसरो कहा था, और खिलजी ने अमीर कहा था, ठीक है न, इस बात को आपको द्यान में रखना है, अब्दुलरहमान नाम था इनका, ठीक है न, माफ अमीर खुसरो का जो नाम था अब्दुलहसन था असली नाम इनका अब्दुलहसन था ठीक ना और इनको अमीर कहा था किस ने अमीर नाम दिया था खिल जी ने ठीक ना और खुसरो नाम दिया था इनके गुरू ने ठीक ना इजुद्दीन ने अब हम देख लेते हैं और भी कुछ चीज़ें हैं जो खड़ी बोली को लेकर महत्वपूर्ण है उत्तर भारत में खड़ी बोली का सर्व प्रथम प्रियोग गंग कवी ने किया था कवी गंग ने किया था किस रचना में चंद चंद वर्नन की महिमा कवी गंग कौन थे तुलसी दास जी के साले थे ठीक न कवी गंग तुलसी दास जी के साले थे रतनावली के भाई तुलसी दास जी की पत्निया क्या था रतनावली रतनावली के चचेरे भाई थे ये चचेरे भाई थे ठीक है न इस बात को ध्यान में अपना है एक और अतिरिक्त जानकारी है कविगंग के बारे में कि कविगंग को नूर जहां ने हाथी से अपने कुछलवा दिया था नूर जहां ने मरवा दिया था कविगंग को चुकि कविगंग ने नूर जहां की चापलूसी नहीं करी थी नूर जहां के बारे में उसकी प्रशंसा में कोई पंक्तिया नहीं लिखी इस वज़े से कवी गंग को हाथी से कुछलवा दिया था नूर जहां ने ठीक ना तो यह हो गया उत्तर भारत में खड़ी बोली का सर्वपर्थम प्रियोग किस ने किया था कवी गंग ने किया था चंद चंद वर्णन की महिमा में किया था ठीक ना और अगर दक्षिड भारत की बात करें तो दक्षिड भारत में सर्वपर्थम प्रियोग किस ने किया था मुल्ला वजही इनकी रचना थी सबरंग इसमें इनोंने मुल्ला वजही ने किया ठीक है यह कुछ बाते थी जो आपको ध्यान में रखनी है यहाँ पर तो कुछ महत्वपूर्ण बाते खड़ी बोली को और हिंदी को लेकर ठीक है न तो यह कुछ महत्वपूर्ण बाते थी खड़ी बोली को लेकर ठीक है न अब यहाँ पर हमारी क्लास खतम होती है हिंदी की भाषा और बोली के बारे में ठीक है और यहां सही प्रस्ना आपके पूछड़ेंगे, से बाहर कोई भी प्रस नहीं बचता है और और भी जो प्रस्ना आके होंगे वह हिंदी साहीते हैं जब हम देखेंगे तो दो काया प्रस्न और अउर और अपर हम उसको ऊसमज़ लेंगे और तब तक के लिए पढ़ते रहिए मुस्कराते रहिए जाहिन